हेलो दोस्तो वेलकम टू दा मोटर एक्स्प्रियंस आज हम बात करने वाले है टाटा की इंट्रा के बारे में ये अब इंट्रा, C&G और पेट्रोल में भी दोस्तो ये गाड़ी बाइफ्यूल स्मॉल कमर्शल में आनी वाली पहली गाड़ी है और दोस्तो गाड़ी C&G में र और एक बटन दबाने से C&G में कनवर्ट हो जाएंगे और आप लंबे दूरी तय कर सकते हो गाड़ी क्लेम करती है ये 700 किलोमेटर रेंज की और दोस्तो जहाँ पेट्रोल मेंगा वाँ C&G में गाड़ी चलाना और जहाँ C&G मेंगी वाँ पेट्रोल में गाड़ी चलाना तो ने अंतर जरूर बने रही है इंजन स्पेसिफिकेशन की बात कर ले तो आपको टाटा इंट्रा V20 बाइफ्यूल में इंजन मिलता है 1.2 लीटर बाइफ्यूल इंजन ये 4 सिलेंडर इंजन के साथ आता है और इसमें आपको डिस्प्लेश्मेंट मिलता है 1200 CC और पेट्र आपको पावर मिलता है मैख्जीमम 53 HP और मैख्जीमम टॉर्क मिलता है 95 Nm 1800 से 2200 RpM गियर बॉक्स की बात कर ले तो आपको गियर बॉक्स मिलता है GBS 65 SYNCHRO Mesh गियर बॉक्स और आपको गियर मिलते है 5 प्लस 1 और आपको क्लच मिलता है 215 mm डाया क्लच मिलता है सिंगल प्ले में मिलता है power steering, mobile charging socket, bottle holder, magazine holder, gear shift advisor, fuel economic switch and driver sitting की बात कर ले तो आपको driver plus one sitting capacity के साथ ये गाड़ी आती है टायर साइस की बात कर ले तो आपको intra V20 by fuel में टायर मिलते है 165 R14 LT और suspension की बात कर ले तो आपको intra V20 by fuel में suspension मिलता है front and rear में semi elliptical leap spring और आपको wheelbase मिलता है 2450 mm और आपको ground clearance मिलता है 175 mm ground clearance मिन जमीन और गारी के निचले भाग का हिस्सा gradability की बात कर ले तो आपको CNG में gradability मिलती है 31% और petrol में gradability मिलती है 38% gradability में गारी चड़ाई चड़ने की शमता दोस्तो weight and dimensions की बात कर ले तो आपको gross vehicle weight मिलता है 2295 kg और payload मिलता है 1000 kg अब बात कर लेते overall length, width and height की आपको overall length मिलती है 4460 mm यहने की 14.6 foot आपको overall width मिलती है 1692 mm यहने की 5.3 foot आपको overall height मिलती है 1921 mm यहने की 6.5 foot दोस्तो cargo body dimensions की बात कर ले और नेकी डाले के बारे में तो आपको length मिलती है 8.8 foot और आपको width मिलती है 5.3 foot दोस्तो अब बात कर लेते हैं price के बारे में price starting होती है 7.15 to 8.50 lakh एक showroom दोस्तो यह price हर state में vary कर सकती है अधिक जानकरी के लिए आप Tata के showroom में visit कर सकते है वारंटी की बात कर ले तो यह गाड़ी warranty प्रदान करती है 2 साल या 72,000 km की दोस्तो एप्लिकेशन की बात कर ले तो यह गाड़ी यूज आती है intercity load supply, market loads, fruits and vegetables, e-commerce, close container, medicine distribution, event organization, mill supply, LPG cylinder supply, mandap decoration, water distribution, hardware supply and many other applications दोस्तो वीडियो अच्छा लगा हो तो like, share and subscribe कीजिए thank you for watching झाल झाल